प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। अब हम सबक जंग अज़ीम के बाद सियासी वाक़यात में अगला हिस्सा पहली आलमी जंग का पस मंज़र और उसके असरात का मुताला करेंगे। पहली आलमी जंग 1914 से 1918 के दरमियान हुई। कब हुई पहली आलमी जंग? पहली आलमी जंग 1914 से 1918 के दरमियान हुई। इस जंग में यूरोप के अहम ममालिक शामिल थे, जैसे बरतानिया, फ़्रांस, जर्मनी, रूस, हंगरी, ऑस्ट्रिया, बल्गारिया ममालिक शामिल थे। प्यारे बच्चों, हम ये जानते हैं कि जब जंग होती है तो मुल्क का सारा निज़ाम दरहम बरहम हो जाता है। ये जंग दुनिया के सामने एक मसला बनकर खड़े हो जाती है और जब जंग होती है तो जंग दुनिया में हौलनाक और भयानक असरात छोड़कर जाती है। इस तरह से पहली जंग अज़ीम के दौरान इंसानी जानों और अमलाक का ज़बरदस्त नुकसान हुआ और दुनिया के हर मुल्क की मईशत इससे मुतास्सिर हुई। जंग में शामिल ना होने वाले ममालिक भी इससे मुतास्सिर हुए। फ़ातिह और मफ़तूह दोनों मुल्कों की मईशत तबाह हो गई। फ़ातिह यानी जिसने फ़तेह हासिल की और मफ़तूह यानी जिस पर फ़तेह हासिल की गई, यानी ये दोनों मुल्कों की मईशत तबाह हो गई। पहली जंग अज़ीम में शामिल ममालिक के दो गिरोह बन गए, नंबर एक इत्तेहादी गिरोह और नंबर दो महवरी ताकत। अब नंबर एक इत्तेहादी गिरोह में बरतानिया, फ़्रांस, रूस, इटली, अमेरिका ममालिक शामिल थे और नंबर दो महवरी ताकत गिरोह में जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, हंगरी, सल्तनत उस्मानिया, बल्गारिया ये ममालिक शामिल थे। जंग के ख़ात्मे पर उसके भयानक अंजाम को देखते हुए मुस्तकबिल में जंग ना हो इस मकसद के लिए लीग ऑफ़ नेशन यानी मजलिस अक़वाम का क़याम अमल में आया।
और तमाम ममालिक ने ये फ़ैसला और मुआहिदा किया कि ये मजलिस अक़वाम मुस्तक़बिल में जंग को रोकने का काम करेंगी। इस जंग के ख़ात्मे के बाद यूरोप और दुनिया में अहम तब्दीलियाँ रूनुमा हुई। मसलन यूरोप में पुरानी हुकूमतें ख़त्म हुई और नए ममालिक वजूद में आए। बर आज़म अफ्रीका और एशिया में यूरोप के कई ममालिक की नौआबादियात थी। इन नौआबादियात में आज़ादी की तहरीकें शुरू हो गई। इन तहरीकों ने यूरोपीय ममालिक के सामने चैलेंज खड़ा कर दिया। मजलिस अक़वाम अपने मकसद में नाकाम रही। जर्मनी, इटली और स्पेन में आमरियत को उरूज हासिल हुआ। ये वाक़यात दूसरी आलमी जंग का सबब बने।